मैं हूँ pooja naik, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम छठी कक्षा तृतीय भाषा हिंदी के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। आज हम जानेंगे मैं, हम, तू, तुम, आप। बच्चों, यहाँ एक लड़का दिख रहा है ना? हाँ, वो कह रहा है मैं गोपाल हूँ। मैं मतलब I am. मैं छात्र हूँ। छात्र मतलब स्टूडेंट। वो बोल रहा है कि मैं छात्र हूँ, मैं स्कूल जाता हूँ। वह लड़की कह रही है मैं सरला हूँ, मैं छात्रा हूँ। छात्रा मतलब स्टूडेंट। लड़के को छात्र बोलते हैं, लड़की को छात्रा बोलते हैं। बच्चों, वह लड़की क्या कर रही है? हाँ, लिख रही है। लिखना मतलब टू राइट। सरला कहती है मैं लिखती हूँ। जब शुरुआत में मैं आता है तो अंत में हूँ आता है, याद रखिएगा बच्चों। बच्चों, इस चित्र में आपको दो लड़के दिखाई दे रहे हैं ना? हाँ, वह क्या कर रहे हैं? हाँ, पढ़ रहे हैं। देखिए वो लोग क्या कहते हैं, हम लड़के हैं। हम मतलब वी। हम लड़के हैं। हम मित्र हैं। मित्र मतलब फ्रेंड। हम पाठ पढ़ते हैं। वो लोग क्या कर रहे हैं? पाठ को पढ़ रहे हैं। पाठ मतलब लेसन, पढ़ना मतलब रीडिंग। यह देखो, इस चित्र में लड़कियां खेल रहे हैं। हम लड़कियां हैं। लड़की मतलब गर्ल्स। लड़कियां हैं मतलब बहुत हैं, इसलिए गर्ल्स होता है। हम खेलती हैं। खेल मतलब गेम। हम साथ रहती हैं। वो लोग हमेशा साथ में रहते हैं, साथ में खेलते हैं। जब शुरुआत में हम आता है तो अंत में हई आता है। हई के ऊपर बिंदु आता है, याद रखिएगा बच्चों। बच्चों, वह लड़का क्या कर रहा है? हम्म, दूध पी रहा है। तू मोहन है। तू मतलब यू। तू मोहन है। तू क्या कर रहा है? तू दूध पीता है। दूध मतलब मिल्क। तू बलवान है। बलवान मतलब स्ट्रॉन्ग। जब शुरुआत में तू आता है तो अंत में है आता है। है के ऊपर बिंदु नहीं आता। तुम किसान हो। तुम मतलब यू। किसान मतलब फार्मर। तुम हल चलाते हो। हल मतलब प्लो।
तुम अन्नदाता हो। अन्नदाता मतलब प्रोवाइडर। जब शुरुआत में तुम आता है तो अंत में हो आता है। आप अध्यापक हैं। आप मतलब यू। बड़े लोगों को हम आप का इस्तेमाल करते हैं। अध्यापक मतलब टीचर। आप कविता सुनाते हैं। कविता मतलब पोयम। अध्यापक कविता सुना रहे हैं। आप लिखना सिखाते हैं। लिखना मतलब टू राइट। अध्यापक लिखना सिखा रहे हैं। जब शुरुआत में आप आता है तो अंत में हई के ऊपर बिंदु आता है। एक वचन में हई आता है, बहुवचन में हई के ऊपर बिंदु आता है। याद रखिएगा बच्चों। अब हम लिंग को जानेंगे। लिंग मतलब जेंडर। तो लिंग कैसे कहते हैं? जिस रूप से स्त्री जाति अथवा पुरुष जाति का बोध हो उसे लिंग कहते हैं। लिंग में दो भेद हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। लड़का ये पुल्लिंग है तो लड़की स्त्रीलिंग। छात्र तो स्त्रीलिंग क्या हुआ? छात्रा। बैल ये पुल्लिंग है, गाय स्त्रीलिंग है। अध्यापक पुल्लिंग है तो स्त्रीलिंग अध्यापिका हुआ। भाई पुल्लिंग है तो बहन स्त्रीलिंग हुआ। समझ गए ना बच्चों?